हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। देखिए, हमने ये 5000 MCQs की सीरीज़ स्टार्ट कर रखी है और ये सीरीज़ जो है आपके सभी फार्मा एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। Gpat, NIPER, drug inspector और स्टेट Pharmacist exam है, ठीक है, या फिर आपका फार्मा का कोई भी एग्जाम है तो ये सीरीज़ आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। इस सीरीज़ में जो हमने अभी अभी फार्माकोलॉजी स्टार्ट किया हुआ है, फार्माकोलॉजी के हम topic wise mcq discuss कर रहे हैं और अभी हमने एंटी माइक्रोबियल ड्रग्स से स्टार्ट किया हुआ है, ठीक है। तो एंटी माइक्रोबियल ड्रग्स में आज हम हमारा टॉपिक है मैक्रोलाइड जो है ना, macrolide, lincosamides, glycopeptide and other जो antibacterial antibiotics and urinary antiseptics, इन सब के एमसीक्यूज आज हम डिस्कस करेंगे। ओके, और स्टार्ट करने से पहले देखिए, आप अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि जो आने वाले वीडियोस होते हैं उनके नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहें। तो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है, देखिए, which of the following is a macrolide antibiotic. Simple सा क्वेश्चन आता है कि मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक में कौन सा आता है। ओके, तो आपको ना इनके एग्जाम्पल पता होने चाहिए, इसमें कौन कौन से आते हैं। देखिए, मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक्स में आपका आता है इरिथ्रोमाइसिन आता है, क्लैरिथ्रोमाइसिन, रोक्सिथ्रोमाइसिन आता है, एजिथ्रोमाइसिन आता है, ठीक है। ये सब जो है आपकी मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक्स के एग्जाम्पल है, ठीक है। एक इसमें स्पायरामाइसिन भी आता है, erythromycin, clarithromycin, roxithromycin, azithromycin, spiramycin. Okay, ये सब एग्जाम्पल है आपके मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक्स के एग्जाम्पल होते हैं। देखिए, मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक्स जो है ये क्या करती है, प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट करती है, ठीक है। फिफ्टी एस राइबोसोम से बाइंड होती है, फिर प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट करती है। ओके, ये सब इसके बारे में हो गया। अब ये हमारा क्वेश्चन था कौन सी है मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक। ऑप्शन देख लीजिए, इरिथ्रोमाइसिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन, नियोमाइसिन या कैनामाइसिन। तो इसमें से आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, इरिथ्रोमाइसिन जो है ये मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक में आती है। बाकी स्ट्रेप्टोमाइसिन है आपका, ये एमिनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक्स में आती है। स्ट्रेप्टोमाइसिन, नियोमाइसिन, कैनामाइसिन, ये सब किसकी है, एमिनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक्स में आती है, जिसमें से नियोमाइसिन है ये टॉपिकल एमिनोग्लाइकोसाइड्स में से आती है। ओके, नेक्स्ट है erythromycin is obtained from. Options देखिए, E coli, Bacillus subtilis, Streptomyces erythreus या स्ट्रेप्टोमाइसिस फ्रेडी। तो जो इरिथ्रोमाइसिन है ये ऑब्टेन होती है, ऑप्शन सी हो जाएगा स्ट्रेप्टोमाइसिस इरिथ्रियस। नेक्स्ट है methyl ether of erythromycin is clarithromycin, dirithromycin, azithromycin या मिथ्रामाइसिन। तो जो ये जो है मिथाइल ईथर है इरिथ्रोमाइसिन का, ये आपका होता है क्लैरिथ्रोमाइसिन। ऑप्शन जो है ए राइट हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है which of the following is not a macrolide antibiotic. तो इनमें से कौन सा है जो मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक नहीं है। ऑप्शन देख लीजिए, इरिथ्रोमाइसिन, स्पायरामाइसिन, एजिथ्रोमाइसिन या वेनकोमाइसिन। अब बताइए कौन सा है जो मैक्रोलाइड नहीं है। तो मैक्रोलाइड में आपका इरिथ्रोमाइसिन आता है, स्पायरामाइसिन, एजिथ्रोमाइसिन आता है, वेनकोमाइसिन नहीं आएगा। तो आपका ऑप्शन जो है डी राइट हो जाएगा वैनकोमाइसिन। ओके, क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, the resistance to macrolide antibiotic by of gram positive organism is developed due to. Option देखिए decrease uptake of antibiotics, synthesis of esterase enzyme that hydrolyse lactone ring of macrolides, next option है methylase of fifty S subunit at the antibiotic binding site या इंक्रीज्ड मेटाबॉलिज्म ऑफ एंटीबायोटिक्स। तो जो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन थ्री हो जाएगा, methylation of fifty S subunit at the antibiotic binding site. Okay, next है mechanism of action of erythromycin is interference with. तो मैंने आपको बताया था इसका मैकेनिज्म क्या होता है। देखिए ऑप्शन है ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन, ट्रांसलोकेशन या सिग्नल ट्रांसडक्शन। देखिए ये ऑप्शन सी हो जाएगा, ट्रांसलोकेशन जो है उस, उसके, उसके साथ इंटरफेयर करते हैं, ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following drug act on motilin receptor. देखिए एरिथ्रोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन, नॉरफ्लोक्सासिन या क्लोरमफेनिकोल। तो मोटिलिन रिसेप्टर पे कौन सा ड्रग एक्ट करेगा? ऑप्शन ए हो जाएगा आपका एरिथ्रोमाइसिन। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है which antibiotic cause torsade de pointes, erythromycin, griseofulvin, ciprofloxacin या एमोक्सिसिलिन। तो टोर्सेड डी पॉइंटिस जो है ये कोज करेगी ऑप्शन ए आपका एरिथ्रोमाइसिन। नेक्स्ट है erythromycin is a drug of choice in the treatment of childhood infections due to the following organism except. Options देख लीजिए आप इसके, इसमें दिया हुआ है पर्टुसिस दिया हुआ है और माइकोप्लाज्मा न्यूमोनिया, न्यूमोसिस्टिस कैरिनी या क्लेमाइडिया ट्रैकोमैटिस। ओके, तो देखिए इरिथ्रोमाइसिन जो है किसमें इन तीनों में यूज़ करेंगे, एक को मतलब कि ऑप्शंस दिए इनमें से एक के अलावा इन तीनों में यूज़ करेंगे। तो देखिए पर्टुसिस जो वूपिंग कफ भी जिसको बोलते हैं, इसमें जो है ये इरिथ्रोमाइसिन जो है as a first choice drug use होता है। ओके, माइकोप्लाज्मा न्यूमोनिया में भी होता है, क्लेमाइडिया ट्रैकोमैटिस भी हो जाएगा। तो आपका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा न्यूमोसिस्टिस कैरिनी। ठीक है, इसको छोड़ के बाकी तीनों में ये जो है ड्रग ऑफ चॉइस हो जाता है इरिथ्रोमाइसिन। ओके, तो आप ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है macrolide antibiotic which cause minimal hepatic cytochrome P four fifty involvement is. देखिए जो मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक्स होती है ये एंजाइम इनहिबिटर्स होती हैं, जैसे आपकी इरिथ्रोमाइसिन होती है, ये क्या करती है हिपैटिक जो माइक्रोसोमल एंजाइम्स होते हैं तो ये क्या करती है एंजाइम इनहिबिटर में आती है, इरिथ्रोमाइसिन हो गई, क्लैरिथ्रोमाइसिन होता हो गई। ठीक है, तो कह रहे हैं कि मिनिमम जो hepatic cytochrome P four fifty involvement है वो कौन सी एंटीबायोटिक करेगी, मतलब कि मिनिमम सबसे कम जो एंजाइम इनहिबिशन कोज करेगी। देखिए इरिथ्रोमाइसिन और रॉक्सिथ्रोमाइसिन, एजिथ्रोमाइसिन एंड नन, तो इरिथ्रोमाइसिन तो एंजाइम इनहिबिटर होती है, तो लेकिन जो मिनिमम जो हिपैटिक जो मिनिमल एंजाइम इनहिबिशन कोज करेगी वो आपकी ऑप्शन सी है एजिथ्रोमाइसिन जो है, ये आपने याद रखना है। ओके, एजिथ्रोमाइसिन आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है treatment of whooping cough is. Options देख लीजिए रिफाम्पिसिन, टेट्रासाइक्लिन, एरिथ्रोमाइसिन या एम्पिसिलिन। तो मैंने अभी आपको बताया था कि ये एज ए ड्रग ऑफ चॉइस होती है किसके लिए, पर्टुसिस के लिए, इसके वूपिंग कफ भी बोलते हैं। तो ऑप्शन सी आपका हो जाएगा इरिथ्रोमाइसिन। नेक्स्ट है azithromycin is mainly eliminated by route. देखिए रीनल हिपैटिक पर्सिपिरेशन है सीमन, तो एजिथ्रोमाइसिन जो है ये इसका एलिमिनेशन होता है किस रूट से, ऑप्शन टू हो जाएगा हिपैटिक। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है identify the most active erythromycin. कौन सी है जो मोस्ट एक्टिव इरिथ्रोमाइसिन है, erythromycin A, erythromycin B, erythromycin C, erythromycin D. तो ऑप्शन वन हो जाएगा इरिथ्रोमाइसिन ए होती है मोस्ट एक्टिव इरिथ्रोमाइसिन होती है। Next antibiotic which is effective as single dose therapy for trachoma is doxycycline, clarithromycin, azithromycin या इरिथ्रोमाइसिन। तो ऑप्शन सी हो जाएगा एजिथ्रोमाइसिन। ओके, नेक्स्ट है बैसिट्रासिन एक्ट ऑन। तो बैसिट्रासिन कहाँ पर एक्ट करेगी, देखिए सेल वॉल पे एक्ट करेगी या सेल मेम्ब्रेन, न्यूक्लिक एसिड या फिर राइबोसोम्स। ठीक है, बैसिट्रासिन कहाँ पर एक्ट करती है, तो आंसर आपका सेल वॉल हो जाएगा ऑप्शन ए। मैंने आपको बताया था सेल वॉल पे कौन कौन सी ड्रग एक्ट करती है, पेनिसिलिन, सिफेलोस्पोरिन्स बताया था आपको, वैनकोमाइसिन, बैसिट्रासिन, ये सब ड्रग्स बताई थी ना। तो ये बैसिट्रासिन कहाँ पर काम करेगी, एक्ट करेगी कहाँ पर, सेल वॉल। ऑप्शन जो है आपका ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, बैसिट्रासिन जो है पॉलीपेप्टाइड एंटीबायोटिक्स में आती है, ठीक है, याद रखना है। नेक्स्ट है route of administration of bacitracin is intramuscular, intravenous, oral या टॉपिकल। तो जो इसका रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है वो आपका टॉपिकल हो जाएगा, ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा। ओके, जो बैसिट्रासिन है ये ओरली एब्जॉर्ब नहीं होती, ठीक है, तो इसका रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन आपका क्या हो जाएगा, टॉपिकल। नेक्स्ट है which one of the following is steroidal antibiotic. Steroidal antibiotic में कौन सा आएगा, फ्यूसिडिन, क्लिंडामाइसिन, बैसिट्रासिन या क्लोरमफेनिकोल। तो ये ऑप्शन ए हो जाएगा, फ्यूसिडिन जो होता है ये किस में आता है आपका, स्टीरोइडल एंटीबायोटिक में आता है फ्यूसिडिन। फ्यूसिडिन जो है ये नैरो स्पेक्ट्रम होता है और स्टीरोइडल एंटीबायोटिक होता है, प्रोटीन सिंथेसिस को ये इनिबिट करेगा, ठीक है, और ये भी टॉपिकली ही यूज़ करते हैं इसको, फ्यूसिड फ्यूसिडिन को भी। नेक्स्ट है आपका sodium fusidate acts mainly against gram positive bacteria is. ठीक है, ये वही फ्यूसिडिन की बात हो रही है, वही है सोडियम फ्यूसिडेट जो है ये मेनली ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के अगेंस्ट एक्ट करता है। ये क्या है, देखिए aminoglycoside antibiotic, steroidal antibiotic, macrolide या नन। तो ये आपको पता है ऑप्शन बी हो जाएगा, स्टीरोइडल एंटीबायोटिक है ये। नेक्स्ट है क्लिंडामाइसिन एक्ट बाय इनिबिटिंग। तो क्लिंडामाइसिन के बारे में पूछा हुआ, ऑप्शन देख ले, सेल वॉल सिंथेसिस या फिर protein synthesis, cell membrane synthesis या ग्लूकोज यूटिलाइजेशन। देखिए क्लिंडामाइसिन जो होती है ये लिंकोसमाइड एंटीबायोटिक में आती है। किसमें आती है, लिंकोसमाइड एंटीबायोटिक्स में आती है क्लिंडामाइसिन, और इसमें लिंकोमाइसिन आती है। तो ये क्या करती है, ऑप्शन बी हो जाएगा, प्रोटीन सिंथेसिस को इनिबिट करेगी। फिफ्टी एस राइबोसोम पे ही बाइंड होती है, फिर प्रोटीन सिंथेसिस को इनिबिट करती है। ओके, क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है antibiotic known to cause red man syndrome is. देखिए क्लिंडामाइसिन, सिफाड्रोक्सिल, वैनकोमाइसिन या जिथ्रोमाइसिन। तो कौन सी एंटीबायोटिक है जो रेड मैन सिंड्रोम कोज करती है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। तो ये आपकी होती है वैनकोमाइसिन होती है, ऑप्शन सी हो जाएगा। वैनकोमाइसिन जो है ये ग्लाइकोपेप्टाइड एंटीबायोटिक में आती है। वैनकोमाइसिन ग्लाइकोपेप्टाइड एंटीबायोटिक में आपकी दो आती है, वैनकोमाइसिन और एक टीकोप्लेनिन भी होता है, टीकोप्लेनिन ये किस में आती है? ग्लाइकोपेप्टाइड एंटीबायोटिक में आती है वैनकोमाइसिन एंड टीकोप्लेनिन, ध्यान रखना है। तो वैनकोमाइसिन का ये हो गया, क्या कोज करती है? रेड मैन सिंड्रोम कोज करती है वैनकोमाइसिन। ओके, नेक्स्ट है drug of choice for methicillin resistant Staphylococcus aureus is. Option है अमोक्सिसिलिन, क्लैवुलैनेट, वैनकोमाइसिन, फ्लूक्लोक्सासिलिन या क्लिंडामाइसिन। देखिए मेथिसिलिन रेजिस्टेंट स्टेफाइलोकोकस ऑरियस है, इसके लिए ड्रग ऑफ चॉइस होता है, कौन सी ड्रग होती है? वो आपकी वैनकोमाइसिन होती है। ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। वैनकोमाइसिन जो किस में आती है? ग्लाइकोपेप्टाइड एंटीबायोटिक में आती है वैनकोमाइसिन, ठीक है। नेक्स्ट है drug that is not effective against streptococcus, ciprofloxacin, azithromycin, chloramphenicol या वैनकोमाइसिन, ठीक है। तो ऑप्शन जो है इसका डी हो जाएगा वैनकोमाइसिन। नेक्स्ट है drug which act by release of formaldehyde in the urinary tract is ammonium chloride, nalidixic acid, nitrofurantoin या मेथिनामिन मैंडिलेट, ठीक है। तो कौन सी ड्रग है जो क्या कोज करती है? फॉर्मल्डिहाइड को रिलीज कराएगी, या आपकी होती है कौन सी? मैथिनामिन मैंडिलेट। ऑप्शन जो है आपका डी राइट हो जाएगा, मैथिनामिन होती है, ठीक है। इसको हेक्सामिन भी बोलते हैं मैथिनामिन को। ओके, तो आंसर हो जाएगा आपका option D methenamine mandelate. Okay, question देखिए नेक्स्ट है methenamine used for UTI, urinary tract infections के लिए यूज करते हैं मैथिनामिन को। Is a pro drug, how and to which to what is it converted into, ठीक है। तो ये क्या है? प्रो ड्रग होती है और किस में कन्वर्ट होती है और कैसे कन्वर्ट होती है? देखिए at low pH of urine to formaldehyde, at high pH of urine to amino salicylic acid, at low pH of urine to amino salicylic acid या at high pH of urine to formaldehyde. तो देखिए ये मैथिनामिन जो होती है ये लो पीएच जो होता है उसमें उस पर किसमें इसके जो है इसमें कन्वर्ट होती है फॉर्मल्डिहाइड में। ऑप्शन जो है वन राइट हो जाएगा। तो आपको क्या याद रखना है? लो पीएच पे ये कन्वर्ट होगी फॉर्मल्डिहाइड में, ऑप्शन वन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है polypeptide antibiotics are colistins, polymyxins, bacitracin या ओल। देखिए पॉलीपेप्टाइड एंटीबायोटिक्स में आपकी सारी ही आती है, ऑप्शन डी आपने राइट करना है, ठीक है। आपको पॉलीमिक्सिन बी का नाम याद रखना है, पॉलीमिक्सिन जो इसमें दिया हुआ है पॉलीमिक्सिन बी होती है और एक बेसिट्रासिन होती है, कोलिस्टिन होती है, एक टायरोथ्रीसिन भी होती है, टायरोथ्रीसिन।
ओके, ये चारों किस में आती हैं? ये आपकी पॉलीपेप्टाइड एंटीबायोटिक्स में आती हैं। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है lincosamide antibiotics are clindamycin, lincomycin both या नन। देखिए दोनों ही लिंकोसमाइड एंटीबायोटिक्स में आती है, ऑप्शन थ्री आपका राइट हो जाएगा। Next all of the following drug of fungal origin except. देखिए पेनिसिलिन, सिफेलोस्पोरिन, ग्लेसियोफल्विन या बैसिट्रासिन। देखिए इनमें से कह रहे हैं कि सारी ड्रग है फंगल फन, फंजाई से ओरिजिनेट होती है, मतलब उनका जो ओरिजिन है फंगल ओरिजिन होता है, एक्सेप्ट एक को छोड़ के। देखिए पेनिसिलिन है ये फंगल ओरिजिन की है, सिफेलोस्पोरिन भी फंगाई फन, फंगस से ओरिजिनेट होती है, ग्रीसियोफल्विन भी फंगल ओरिजिन में आएगी, लेकिन बैसिट्रासिन जो है एक बैक्टीरियल ओरिजिन में आती है, बैक्टीरिया से ऑब्टेन होती है, तो ऑप्शन फोर आपका बैसिट्रासिन राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है which of the following statement true about vancomycin. तो वैनकोमाइसिन के बारे में कौन सा स्टेटमेंट है जो ट्रू दिया हुआ है? ऑप्शन देखिए vancomycin is glycopeptide antibiotic, vancomycin cause red man syndrome, vancomycin is the most effective drug for M R S A methicillin resistant staphylococcus aureus, all of the above. देखिए सारे ही स्टेटमेंट सही है, बिल्कुल फोर बिल्कुल राइट हो जाएगा। वैनकोमाइसिन जो है ग्लाइकोपेप्टाइड एंटीबायोटिक में आती है, ग्लाइकोपेप्टाइड एंटीबायोटिक में मैंने आपको दो बताई है, कौन कौन सी बताई है? एक तो वैनकोमाइसिन बताई है और एक टीकोप्लेनिन बताई है, है ना। ओके, और एक जो है ये क्या कोज करता है? रेड मैन सिंड्रोम कोज करती है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछते हैं। और मैथिस जो मेथिसिलिन रेजिस्टेंट स्टेफाइलोकोकस ऑरियस होता है, इसके लिए जो है वैनकोमाइसिन ड्रग ऑफ चॉइस होती है। ओके, तो ऑप्शन फोर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है drug resistance most commonly transmitted by, तो ये है रिकम R plasmid, recombinant plasmid, bacteriophage, episome से इंट्रोन्स। तो ऑप्शन ए हो जाएगा रिकम्बिनेंट प्लाज्मिड, ठीक है। जो मोस्टली ड्रग रेजिस्टेंस होता है ना वो मोस्ट कॉमनली ट्रांसमिट किससे होता है? प्लाज्मिड से। नेक्स्ट है which of the following statement is true about linezolid. तो लिनेजोलिड जो है इसके बारे में कौन सा स्टेटमेंट सही है? देखिए linezolid, linezolid is oxazolidinone derivative, linezolid is a MAO inhibitor, linezolid inhibit bacterial protein synthesis या ऑल, सारे ही सही हैं। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, सारे ही स्टेटमेंट सही है, all of the above answer हो जाएगा आपको। देखिए लिनेजोलिड जो है किसमें आते हैं? ऑक्साजोलिडिनोन डेरिवेटिव होता है लिनेजोलिड, ओके, और ये माओ इनिबिटर भी होता है और ये प्रोटीन सिंथेसिस को इनिबिट करेगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है antibiotics are mostly obtained from bacteria, virus, angiosperm से फंजाई। तो एंटीबायोटिक्स जो मोस्टली किससे ऑब्टेन होती है? ऑप्शन वन हो जाएगा बैक्टीरिया से। नेक्स्ट है drug combination for M A C therapy is, option देख लीजिए azithromycin plus streptomycin, azithromycin plus ethambutol, azithromycin plus isoniazid, azithromycin plus pyrazinamide. तो माइकोबैक्टीरियम एवियम कॉम्प्लेक्स जो होता है एम ए सी, इसके लिए एजिथ्रोमाइसिन को यूज करेंगे। एजिथ्रोमाइसिन के साथ क्या यूज करना है? प्लस इथेम्ब्यूटोल, ठीक है, एजिथ्रोमाइसिन प्लस इथेम्ब्यूटोल आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है all of the following drug of bacterial origin except. देखिए।
इनमें से है सारे सारी बैक्टीरिया से ओरिजिनेट होती है, एक को छोड़ के वो आपको बताना है। देखिए कोलिस्टिन दिया हुआ है, पॉलीमिक्सिन दिया हुआ है, एस्ट्रियोनाम है, टेट्रासाइक्लिन। देखिए ऑप्शन डी हो जाएगा, टेट्रासाइक्लिन को छोड़ के बाकी तीनों ड्रग है ये बैक्टीरिया से ओरिजिनेट होती है। ओके, क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, prolong use of antibiotic orally will result in diarrhoea, fungal infection, enterocolitis या ऑल ऑफ the above. तो ऑप्शन डी हो जाएगा, जो प्रोलोंग यूज एंटीबायोटिक को लंबे समय तक यूज़ करेंगे ओरली तो उससे क्या होता है, डायरिया भी हो जाता है, फंगल इन्फेक्शन, एंटेरोकोलाइटिस। तो ऑप्शन डी आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। अब एक क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देंगे। क्वेश्चन है आपका, which of the following is a macrolide antibiotic, erythromycin, streptomycin, neomycin या कैनामाइसिन। तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो इसमें हमारा ये एंटी माइक्रोब एजेंट्स के एमसीक्यूज हमारे कंप्लीट हो गए। अभी नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करना, क्योंकि इस टाइप के इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज होते हैं। तो ये जो है आप चैनल पर डिस्कस करते रहते हैं, ये आपके सभी फार्मा कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। तो अगर आप किसी फार्मा एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो और चैनल पे नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay, thank you.